एक जंगल में शीरनी अपने बच्ची के साथ खुशी-खुशी सी रहा करती थी उसका बच्चा दिखने में बहुत ही बोला था इसलिए उसने अपने बच्ची का नाम बोला रखा बोला बहुत नटकड़ था वे हमेशा ही दूसरे जानवरों के साथ दिन रात खेलता रहता था और अपनी मा की एक भी नहीं सुनता था बोला अपने मित्र हाथी और बालू के साथ उशलकूद करता रहता था और उन्हीं के साथ ही जादा वक्त बिताया करता था एक दिन बोला की जंगल में रंग भी रंगे शीरों की बच्चे आ जाते हैं बोला उन्हीं देखकर दंग रह गया और तबी वे उनसे पूछने लगता है अरे भाई तुम कौन हो और कहां से आए हो मैंने तो आज तक तुमें इस जंगल में पहले कभी नहीं देखा तुम दिखने में बहुत ही खुबसूरत हो कृप्या करके मुझे अपना परिच्चे दो हाँ भाई हम दूसरे जंगल से आए हैं हम अपने गर को लोट रहे थे तब ही हमारी नजर तुम पर पड़ी और हम तुमें देखने के लिए यहां आ गए हमारा कोई मित्तर नहीं है क्या तुम हम से मित्तरता करोगे हाँ हाँ क्यों नहीं मित्तरो मैंने रंग बिरंगे शेरों को पहले कभी नहीं देखा मुझे तुम बहुत अच्छे लगे आज से हम सब साथ में मिलकर रहेंगे दीरे दीरे बोला की मित्तरता उन रंग बिरंगे शेरों के साथ बढ़ने लगे वे उनी के साथ ही अपना सारा समय बिताने लगा यह देखकर बालू और हाथी बहुत उदास रहने लगे उन्हें ऐसा लग रहा था कि जैसे उनका मित्तर बोला उनसे दूर जा रहा है एक दिन बालू बोला को अपने पास बुला कर उसे कहने लगता है अरे बोला हमसे ऐसी कौन सी बूल हो गई है जो अब तुम हमारे साथ नहीं खेलते ऐसा लग रहा है कि तुम हमसे दूर जा रहे हो तुमें उन शेरों के साथ मितरता नहीं कनने चाहिए मुझे उनकी चाल डाल ठीक नहीं लग रही वो मुझे और हाथी को गूर गूर कर देखते हैं हमें तो उनसे डर लग रहा है तुम आज से हमारे साथ ही रहा करो नहीं नहीं ये तुम क्या कह रहे हो तुम मेरे मितरों को ऐसा मत बोलो वो तो बहुत अच्छे हैं वें मुझे डेर सारा खाना खाने को देते हैं और मुझे दूसरे जंगलों में भी गुमाने के लिए लेकर जाते हैं मैं उनके साथ बहुत खुश हूँ इसलिए अब मैं उनके साथ ही रहूँगा अब से वही मेरे पक्के मितर हैं बोला की जिन्ता होने लगी थी, तबी बोला की मा ने बालू और हाथी को अपने पास पुला कर उन से पूछा, तुम अकेले ही चले आए हूँ, बोला को अपने साथ क्यों नहीं लाए, वे तुमारे साथ क्यों नजर नहीं आ रहा, कहा है मेरा बोला। बालू और हाथी शीरनी मॉसी की ये बात सुनकर दंग रह गए तबी बालू कहने लगता है अरे मॉसी ये क्या कह रही हो, क्या आपको नहीं मालुम बोला अब हमसे मितरता नहीं करता, उसने अपने नए मितर बना लिये हैं वो अब रंग बिरंगे शेरों के बच्चों के साथ रहता है हमें तो लगा शायद ये बात आपको मालम होगी इतना कहकर बालू और हाथी वहां से चले जाते हैं और बोला की माँ उसके गर लोटने का इंतजार करने लगती है अगले दिन जब सुबह होती है बोला गर लोट कर आता है तब ही उसकी माँ गुसे में आकर बोला से कहने लगती है कल रात तुम कहा थी मुझे तुमारी चिंता सता रही थी क्या तुमें मालूम भी है मैंने पूरी रात बूजे नहीं किया बस तुमारा है इंतजार कर रही थी क्या मा तुम तो यूही परेशान हो रही हो मेरे मित्र तो रात को सोते ही नहीं वे तो रात को शिकार की तलाश करते हैं मेरे मित्रों ने मुझे कल रात बहुत सारा गोश खिला दिया था जिसकी वज़े से मेरा पेट बहुत बर गया था और मुझे वही पर ही नीदा आ गई अब मैं बड़ा हो रहा हूँ आप मेरी चिंता मत करा करो मेरे मित्र बहुत बलवान है उनसे सारा जंगल डरता है कोई भी हमारे सामने नहीं आता नहीं बेटा तुम अपने नए मित्रों का साथ शोड़ दो मुझे इनकी चार डाल ठीक नहीं लग रही अगर तुमें कुछ हो गया तो मैं जिन्दा नहीं रह पाऊंगी तुम हमेशा हाथी और बालू के साथ ही रहा करो वे दोनों बहुत अच्छे हैं और तुमें बुरी संगत से दूर रखेंगे प्रंतु बोला अपनी मा की बात कहां मानने वाला था वे तो बहुत शरार्ती और जिद्धी था वो तो उनी शेरों को ही अपना पका मित्तर मानता था दीरे दीरे बोला के मित्तर उसे गल्द संगत की और ले जाने लगे वो उसे निर्दोस जानवरों का शिकार करने के लिए कहने लगे एक दिन बोला का मित्तर हरा शेर बोला से कहने लगता है बोला मुझे पता चला है के यहां से कौन सो मील दूर एक ऐसा जंगल है जहां पर बहुत सारे जानवर रहते हैं हमें शिकार करने के लिए उस जंगल में जाना होगा वहां पर हम पेट बर कर धेर सारा खाना खाएंगे हमें बापस लोटने में कम से कम एक हफ़ते का वक्त लग सकता है ये क्या कह रहे हो एक हफ़ता? नहीं नहीं अगर ये बात मेरी माँ को पता चल गई तो वह मुझे बहुत मारेगी मैं नहीं जा सकता तुमारे साथ अरे बोला अब तुम बच्चे थोड़ी नहो जो हर बार तुमें अपनी माँ से आग्या लेनी होगी एक हफ़ते की तो बात हैं क्या मालुम हम एक हफ़ते से पहले लोट आएं? चलो चलो अब हमें इंतजार नहीं करना चाहिए बोला अपने मित्रों के साथ शिकार करने के लिए उस चंगल की ओर चला जाता है और इधर बोला की मा उसका गर लोटने का इंतजार कर हुए थी तीन दिन बीच चुके थी बोला गर लोटकर वापस नहीं आया तब ही बोला की मा बालू और हाथी को साथ लेकर बोला की तलाश करने लगती है और उसकी याद में इधर उदर बढ़कने लगती है बहुत देर चलने के बाद बालू शेरणी пожिसे केहने लगता है मुझे तो लग रहा है वे शेरों के बच्चे बोला को दूसरे जंगल में ले गए हैं क्योंकि बोला अक्सर ही दूसरे जंगल की बात किया करता था हमें तुरंत ही आसपास के जंगलों में जाकर उसकी तालाश करनी चाहिए तब ही वे तीनों बोला की तलाश करने के लिए दूसरी जंगल की और चल पड़ते हैं बहुत दीर तक चलने के बाद वे तीनों एक पेड़ के नीचे अराम करने के लिए बैठ जाते हैं और दूसरी तरफ बोला और उसकी साथी शिकार की तलाश करने लगते हैं। रंतु बहुत देर तक चलने के बाद उन्हें एक भी जानवर दिखाई नहीं दिया। देखते ही देखते हैं तिनु ही भूक से तड़पने लगते हैं। तभी हरा शेर अपने बाई के कान में कहने लगता है। भाईया इस जंगल में तो एक भी जानवर दिखाई नहीं दे रहा। ऐसे तो हम भूक से तड़पकर यहीं मर जाएंगे। हमने पूरे शेर दिन से कुछ नहीं खाया। मैं तो कहता हूँ कि हम इस बोला का ही शिकार कर लेते हैं। और किसी को पता भी नहीं चल लेगा। तब ही वो दोनों बाईय मिलकर बोला को गूर गूर कर देखने लगते हैं। तब ही बोला उनसे कहने लगता है। क्या हुआ मित्तर तुम मुझे ऐसे गूर कर क्यूं देख रहे हूँ। बोला हो सके तो हमें माफ कर देना प्रंतु हम भूक से मर जाएंगे। हम नहीं रह सकते। इसलिए हमने ये फैसला किया है कि हम तुमारा ही शिकार करेंगे। बचाओ। बचाओ। इतना कहकर वे दोनों बाईय बोला की पीछे पड़ जाते हैं। और बोला जोर जोर से चिलाने लगता है। और उनसे दूर बागने लगता है। तब ही उसी जंगल में इंतिजार कर ही उसकी मा को बोला की चिलाने की वास सुनाई देती है। और वे तुरंत ही बोला की और बागने लगती है। दोनों रंग बिरंगे शीर बोला को मारने ही वाले थे। कि तब ही वहां पर बोला की मा बालू और हाथी आ जाते हैं। जिनने देखकर वे बालू और अपनी माँ से माफी मांगने लगता है और कहने लगता है मुझे माफ कर दो माँ तुम सच कह रही थी हमें बुरे लोगों के साथ मितरता नहीं करनी चाहिए और ना ही बुरे लोगों की बातों में आना चाहिए हमें हमेशा सच्चे मित्र की पहचान करनी चाहिए और अपने माँ बाप की आग्या का पालन करना चाहिए बोला फिर से अपनी माँ बालू और हाथी के साथ खुशी-खुशी से जंगल में रहने लगता है इससे हमें ये सीख मिलती है बच्चो कि हमें बुरी संगत से दूर रहना चाहिए और सच्चे मित्र की पहचान करनी चाहिए और अपने माता पिता की आग्या का पालन करना चाहिए